Hello friends, welcome to DESI ENGINEERING. दोस्तों अभी जो हम यहाँ पे खड़े हैं, ये आप देख रहे हैं, ये Trapezoidal drain है। और मैंने आज तक की सारी जो वीडियो बनाई थी वो ऊपर से बनाई थी। आज Trapezoidal drain के अंदर हम खड़े हैं और इसको हम बॉटम से देखेंगे। तब हमने कंस्ट्रक्शन किया हुआ वीडियो देखा था, आज हम अंडर construction video देखेंगे। ये सबसे बड़ी उपलब्धि है आपके लिए कि कोई भी जो न्यू कमर है, फ्रेशर है, उसको कैसे ड्रेन बनता है ये आपको ये वीडियो देखने के बाद पूरी तरह से अंडरस्टैंड हो जाएगा। ठीक है दोस्तों, तो अभी हम यहाँ से शुरू करते हैं कि ये जो हमारा ड्रेन का बॉटम विड्थ है ये आठ मीटर का है और सबसे पहले जो काम होता है वो एक्सकेवेशन का होता है।
अच्छा DESI ENGINEERING
तो एक्सकेवेशन से जब हम शुरू करते हैं, तुम जाना चाहो, एक्सकेवेशन से जब शुरू करते हैं तो सबसे पहले हमको टॉप सरफेस रेडी करना पड़ता है कि जैसे हमारा जो शोल्डर का जो थिकनेस है वो आ, आगे में देखेंगे तो टू थर्टी एम आता है और पीछे साइड में फोर थर्टी एम आता है।
शोल्डर को ट्रेस कर टू थर्टी एम एम
तो हम उसको टू थर्टी एम के हिसाब से पहले टॉप को कटिंग करेंगे क्योंकि हमको हमारा स्लोप वहीं से बनाना होता है। तो जब हम टू थर्टी एम को डाउन करके पूरा एरिया को काट देंगे, बोलने से ये टॉप लेवल से दूसरा जो टॉप लेवल रहेगा उसको पूरा एक एक्सकेवेशन करा के उसके ऊपर रोलिंग करा देंगे और रोलिंग करने के बाद हमारा बनेगा टॉप। तो उसके बाद हम लोग ये जो यहाँ देख रहे हैं आप, ये पॉलीथीन के पास है, ये सेंटर लाइन है। तो सेंटर लाइन हम ऊपर टॉप में मरवा लेते हैं और उसके बाद एक्सकेवेशन होता है। ये, ये जो बाकी पोर्शन का जो आठ मीटर पोर्शन है उसका एक्सकेवेशन शुरू करते हैं हम लोग। तो जब ये एक्सकेवेशन हो जाता है तो इसका हम लोग जो लेवल हमारा राफ्ट का टॉप रहेगा उसमें जितना थिकनेस जाना होता है हमको उस हिसाब से हम उसको थिकनेस में कटिंग करते हैं। अभी उसमें भी एक चीज़ है कि जब आप कटिंग करेंगे तो आपकी मान लीजिए हंड्रेड एम थिकनेस है तो आप उसको कटिंग हंड्रेड एम मत करिएगा, आप उसको ट्वेंटी एम ऊंचाई पकड़ के कटिंग करिएगा, क्योंकि जब आप उसको हंड्रेड एम के हिसाब से करेंगे तो वो उसके जो बकेट के जो दांत होते हैं, जो एक्सकेवेटर एक्स्ट्रा काट सकता है, तो वो लूज़ हो जाएगा। तो लूज़ करने से ज़्यादा कुछ फ़ायदा नहीं है। तो मिट्टी के ऊपर भी डिपेंड होता है कि हमारा कटिंग कैसे होता है। अगर मिट्टी आ, काली है या जिस तरह से होगा उसके ऊपर भी डिपेंड होता है कि हमको कटिंग कैसे करना है। कभी-कभी इसमें हम लोग अगर ज़्यादा ब्लैक कॉटन सॉइल आती है तो हम लोग उसको रिप्लेस करा के वहाँ पे जो उसका अप्रूव्ड मटेरियल होगा, जैसे डिज़ाइनर हमको देता है कि उसको रिप्लेस करा के दूसरा मटेरियल डालना है, आ, उसकी सॉइल बेरिंग कैपेसिटी को रेज़ करना है, तो उस हिसाब से हम उसको ट्रीटमेंट करने के बाद ही उसके ऊपर हम लोग कोई भी राफ्ट को प्रोसीड करते हैं। तो सबसे पहले आपको ये समझ में आया होगा कि ये हम लोग ये स्लोप से लेके ये स्लोप तक कटिंग करने के बाद उसके बाद हम लोग सेंटर का काट के फिर स्लोप बनाते हैं। तो स्लोप काटने के वक्त हमको देखना है कि स्लोप में कितना दिया हुआ है स्लोप। अगर स्लोप हमारा वन इज़ टू वन का दिया है तो वन इज़ टू वन का मतलब होता है कि जो हमारा एक मीटर हाइट बढ़ेगी तो उसका हॉरिजॉन्टली भी उस एक मीटर बढ़ेगा। तो यहाँ पे जो दिया है स्लोप वो वन इस टू वन का स्लोप है। तो कहीं कहीं one is to one point five का भी होता है, कहीं कहीं वन इस टू टू का भी स्लोप होता है। तो यहाँ पे वन इस टू वन का स्लोप है। तो उसके बाद जब हम स्लोप कटवाते हैं, उसके बाद टाइम आता है कि हमको उसके ऊपर चेकिंग करने का। तो उसके बाद हम इसको रोलिंग करते हैं। ये रोलिंग करने के बाद इसका 95 परसेंट के अब वो जब उसका कॉम्पैक्शन आ जाता है तो हम उसको मानते हैं कि हाँ हमारा कॉम्पैक्ट हो चुका है। उसके बाद हम चेकिंग करा के एनडीजी से उसके ऊपर हम काम प्रोसीड करते हैं। तो उसके बाद देखिए यहाँ पे हमारा, हमने यहाँ प्रेशर रिलीफ वाल भी लगाया, उस तरफ भी प्रेशर रिलीफ वाल लगा रहा है। ये जो वाइट कलर का पीवीसी पाइप है उसके अंदर जो टेक्सटाइल लपेटा है वो जो टेक्सटाइल है और उसके अंदर उसको बोलते हैं प्रेशर रिलीफ वाल। उसके अंदर हम लोगों ने एग्रीगेट डाला हुआ है, वह एग्रीगेट भी मैं आपको दिखाता हूँ। यहाँ पे देखिए इसका एक स्क्वायर शेप में इसमें एग्रीगेट डाला हुआ है पूरा, उसके नीचे दबा है। और उसके ऊपर हम लोग फिर डालते हैं जियो कंपोजिट। ये है जियो कंपोजिट, ये एज अ ड्रेन फंक्शन करता है। इसके अंदर आप देखेंगे कि पीछे साइड में ऐसे गैप रहेंगे, देखिए इसके अंदर पोरस है, ये ऐसे गैप होते हैं। और इसके ऊपर हम लोग लगाते हैं पॉलीथीन। ये पॉलीथीन डालने का मतलब ये है कि जो इसके अंदर में जो कपड़ा लगा है उसके ऊपर अगर कंक्रीट जाएगा, उसका सीमेंट की स्लरी जाएगी तो चौक हो जाएगा, तो उसका जो फंक्शन है पानी का वो प्रॉपरली नहीं करेगा। तो ये सब चीज़ें हमको टेक केयर करना पड़ती है कि उसको प्रॉपरली कवर किया जाए, कंक्रीट के हो तो उसमें कंक्रीट नहीं जाए। तो ये जो साइड में जो आ, करते हैं वो हंड्रेड एम साइड वाला डालते हैं। या देखिए ये इस तरह से रेक्टेंगुलर में डाला है और यहाँ पे भी डाला, ये पैरेलल में डालते हैं और ये हंड्रेड एम ऊंचा जाएगा इस तरफ। तो इस तरह से ये हम लोग इसके अंदर डालते हैं। उसके बाद ये जब डालने के बाद क्या-क्या चीज़ें हैं, ये प्रेशर रिलीफ वाल्व है, एक जियो कंपोजिट है और एक पॉलीथीन है। ये डालने के बाद हम लोग उसके ऊपर बांधते हैं सलिया। तो सलिया आपको यहाँ बाय मिस्टेकली मान लीजिए कि कंक्रीट कम पड़ गया था तो ये देख लीजिए ये सलिया है, ये 300 बाय 300 के हिसाब से ये सलिया ऊपर भी जाता है और नीचे भी राफ्ट में जाता है। ये प्रेशर रिलीफ वाल्व है। तो इसमें हम सलिया बांधते हैं और सलिया को सेंटर में रख के इसको कंक्रीट किया जाता है। तो कंक्रीट होने के बाद वो बहुत ही आ, इस तरह से कंक्रीट हो जाता है। ये कंक्रीट इसको राफ्ट कर देते हैं, इसे राफ्ट करते हैं। और जब ये राफ्ट हो जाता है तो हम साइड में फिर से इसका बाइंडर बांध देंगे तीन सौ बाई तीन सौ का और उसके ऊपर फिर कंक्रीट करते हैं। और उसके बाद ये वाल हो गया हमारा स्लोप में और उसके ऊपर एक शोल्डर बनाते हैं ऊपर में, वो साढ़े नौ सौ एमएम का है शोल्डर के ऊपर और इसके ऊपर ढेर सारी वीडियोस मैंने बताई है। तो इस तरह से ये देखिए यहाँ एस्केवेशन से लेके कॉम्पैक्शन है, उसके बाद जियो कंपोजिट लेंगे, उसके बाद पीवीआर फिक्सिंग है और पॉलीथीन डालना है। ये चार पांच एक्टिविटी इसके अंदर होता है और उसके बाद ये कंक्रीट होता है। तो ये पूरा ये ड्रेन के पूरी एक वीडियो बनी है और ऐसी ये वीडियोस के लिए DESI ENGENEERING को सब्सक्रिप्शन करिए, लाइक करिए, share करिए अपने दोस्तों के साथ। और आ, मुझे बहुत ही सपोर्ट मिलता है आप लोग जब इसको लाइक share और सब्सक्राइब करते हैं। Thank you very much.